सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और जेड प्लांट पे आपको सिर्फ पाँच काम करने हैं ताकि आपके जेड प्लांट की पत्तियाँ पीली ना होए और जो ग्रोथ है वो रॉकेट की स्पीड से बढ़े। क्या उसमें डालना है और साथ में आपको बहुत सारे ऐसे डीआईवाई भी देखने को मिलेंगे। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सर्दियों में जो जेड प्लांट होता है वो अपनी पत्तियाँ गिराने लगता है और जो उसकी ग्रोथ होती है वो भी रुक जाती है। तो सर्दियों में भी हमें उसका विशेष ध्यान रखना होता है ताकि हमारा जो जेड प्लांट है वो अच्छे से ग्रोथ पे रहे, यानी उसकी ग्रोथ होती रहे। और छोटे-छोटे डीआईवाई में कैसे लगाना है, कैसे उसका ध्यान रखना है, क्या उसमें डालना है, कैसे उसकी केयर करनी है, वो इस वीडियो में आप देखना। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो प्लास्टिक बोतल के प्लांटर हैं ये मैंने बनाए थे काफ़ी दिन पहले और इसमें आप जेड प्लांट वगैरह लगा सकते हैं, जेड प्लांट भी लगा सकते हैं, कोई भी पौधा लगा सकते हैं। ये टूटा हुआ टिफ़िन है, तो देखिए इसमें भी मैंने ये टोपारी बनाया हुआ है। तो ऐसे वेस्ट मटेरियल का आप यूज करके जेड प्लांट लगा सकते हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा बड़े गमले लेने की आवश्यकता नहीं है। तो जेड प्लांट पे सबसे पहले आपको एक काम ये करना होता है, सबसे पहले आप अपने जो भी छोटे बड़े प्लांटर हैं उनकी मिट्टी को गुड़ाई कर दें। जैसे मैं कर रही हूँ, ये छोटे से कप में ही मैंने बोनसाई बनाया था और ये छोटे से पोट में ही लगा हुआ मेरा बोनसाई है। तो सभी प्लांट्स को अच्छे से आप गुड़ाई कर ले, यानी मिट्टी की गुड़ाई कर ले। गुड़ाई करने के बाद सेकंड काम आपको क्या करना है वो देखना। तो ये जो हमारे जो टोपारी वगैरह हैं इनको आप अपने कोई भी छोटे बड़े गमले में या छोटे से कोई वेस्ट में भी आप आराम से इनको बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये छोटा सा ही कंटेनर था। ये मार्केट्स में जो मिलते हैं, फूड वगैरह लाते हैं, तो ऐसे यूज़ एंड थ्रो वाले ऐसे कंटेनर छोटे-छोटे आते हैं, उसी में मैंने ये बोनसाई बनाया है। तो जेड को अगर आप बोनसाई बनाना चाहते हैं तो छोटे-छोटे ही ऐसे डीआईवाई बना के ऐसे बना सकते हैं। ये जो है ये कंफर्ट की बोतल थी, उसी का ही मैंने स्वान बनाया था। तो इसमें भी मैंने छोटा सा ही प्लांट लगाया था। तो जैसे मैं कर रही हूँ, सबसे पहला काम आपको यही करना है, आप गुड़ाई करें और अगर आपको ऐसे बनाना है छोटी-छोटी बोतलों में तो ऐसे आप इनको शेप दे सकते हैं और वेस्ट चीज़ों का आप ऐसे यूज कर सकते हैं, जैसे ही मैंने बोटल्स का ही किया हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, गुड़ाई करना बेहद ही ज़रूरी है। अगर हम गुड़ाई नहीं करेंगे तो हमारे प्लांट्स में पोषक तत्व नहीं जाएंगे। अब सेकंड काम जो करना है आपको, ये है मेरे पास वर्मी कंपोस्ट। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो ठीक है, नहीं है तो आप जो यूज़ टी होती है वो ले सकते हैं। यूज़ टी को आप धूप में सुखा लें और उसके बाद ही अपने पौधों को दें। ये जो है जेड प्लांट, ये पत्तियों वाला प्लांट है, इसको नाइट्रोजन की आवश्यकता ज़्यादा होती है। अगर हम पौधे को खाद नहीं देंगे तो हमारा पौधा कैसा ग्रोथ करेगा। तो आपको सर्दियों में भी जेड प्लांट पे ये काम करने हैं, आपको खाद देनी है। खाद आप ये वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हैं या फिर आप गोबर की खाद भी दे सकते हैं, या फिर आप सूखी हुई जो चाय पत्ती होती है, जो जब हम चाय बनाते हैं, जब यूज़ टी होती है, उसको आप धूप में अच्छे से सुखा लें। सुखाने के बाद अपने ऐसे प्लांटर में डाल दें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये छोटे-छोटे जो क्यूट से प्लांटर हैं, ये सभी मैंने वेस्ट चीज़ों से बनाए हैं। ये हार्पिक की बोतल से बना हुआ है, जो हार्पिक की खाली बोतल होती है उससे मैंने पिकॉक बनाया है। तो ये काम करना है। सेकंड जो हमारी खाद है ये है गोबर की खाद। गोबर की खाद आपको पुरानी लेनी है। अगर आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो अगर आपके पास कंडे वगैरह हैं या फिर कहीं से आपको एक कंडा मिल जाता है जिसको उपला भी बोलते हैं, उसको आप छोटा-छोटा तोड़ के यानी चूरा बना के उसको भी आप अपने जेड प्लांट में डाल सकते हैं। इसमें भी नाइट्रोजन की मात्रा होती है और हमारे जेड प्लांट के लिए ये खाद बेस्ट रहती है। वर्मी कंपोस्ट जो होती है वो तो जो केचुए होते हैं उसके द्वारा बनाई गई होती है, और ये जो गोबर की खाद होती है ये तो हमें कहीं भी, भी मिल जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, साथ में आप DIY देख रहे हैं, जो वेस्ट चीज़ें देख रहे हैं, जिसमें मैंने छोटे-छोटे टोपारी बनाए हैं, छोटी-छोटी कटिंग से ये पौधे तैयार किए हैं। तो दूसरा काम आपको बता दिया। अभी सभी पौधों की, आपके पास जितने भी पौधे हैं उनको आपको गुड़ाई करना है। दूसरी बात, आपको पानी का भी ध्यान रखना है। जेड प्लांट में सर्दियों में आप बिल्कुल ही कम पानी दें, और अगर आपको कोई बोनसाई वगैरह बनाना है तो ऐसे आप बना सकते हैं जैसे ये मैंने बनाया हुआ है। और इसमें अगर छोटे-छोटे ऐसी पत्तियां निकल आए तो उसको आप हटाते रहें। फ्रेंड्स, ये जो बोनसाई है ये मेरा डेढ़ साल का है, और ये जो मेरे प्लांट हैं, ये जेड प्लांट, ये सभी मेरे 2021 में मैंने छोटी-छोटी कटिंग मिली थी, छोटी सी कटिंग मिली थी, उसी से मैंने बनाए हैं। तो मेरे सारे ही प्लांट जो हैं वो दो या ढाई साल के हैं, सॉरी ढाई साल से हैं। तो ढाई साल पहले मेरे पास छोटी सी कटिंग आई थी, उसी से मैंने बनाए थे। बोनसाई बनाने के लिए आप कोई भी एक जेड प्लांट की कटिंग ले, उसको गमले में आप लगा दें, और जब ग्रोथ होए तो उसको ऐसे पिंच करते रहें और उसमें ये जो मैंने वर्मी कंपोस्ट दी है वो डालते रहें। आपका jade plant super fast grow करेगा।
और जो हमारे जेड प्लांट की जो पत्तियाँ होती हैं सर्दियों में पीली होकर झड़ जाती हैं, उसका कारण भी मैं आगे बताऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये छोटा-छोटा कटिंग से ही लगाया था। और आपको अगर जेड प्लांट घना करना है तो आप पंद्रह दिन के अंदर ये काम कर ले, यानी आप अपनी प्लांट की जो ऊपर की पत्तियां हैं, जो न्यू न्यू ग्रोथ है, उसको ऐसे पिंच कर ले या कैंची से कट करें। और ये छोटी-छोटी कटिंग से बना था, इसको मैंने पिंच नहीं किया था। तो अगर आपको जेड प्लांट घना करना है और उसकी ग्रोथ बढ़ानी है सर्दियों में भी, तो आप ऐसे गुड़ाई करें और उसमें आप खाद डाल दें। ये जो खाद है आप बीस या पच्चीस दिन में भी डाल सकते हैं या फिर आप महीने में डाल सकते हैं। तो सर्दियों के तो चार पाँच महीने ही होते हैं। अगर आप तीन बार भी अपने जेड को खाद दे देंगे गुड़ाई करके, तो आपकी जेड प्लांट की ग्रोथ नहीं रुकेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने अपने जो दही की डब्बियाँ होती हैं, जब मार्केट से दही लाते हैं, उस डब्बी को जोड़ के मैंने ये छोटी सी डोल ही बनाई है। इसमें मैंने कटिंग ही लगाई थी। अभी मैं इसकी अच्छे से गुड़ाई करके ये वाला जो प्लांट है अपना छोटा सा, इसको दोबारा लगा दूंगी। तो गार्डन को डेकोरेट करने के लिए या फिर अपने गमलों का खर्चा बचाने के लिए आप ऐसे डीआईवाई तैयार करके जेड प्लांट आराम से लगा सकते हैं। और ये वाला जो जेड प्लांट है, इसकी जो स्टीम है देखो काफ़ी मोटी हो गई है। और अगर आपको गमलों का खर्चा बचाना है तो आप ऐसे अपने घर में तेल के कैन होते हैं, उनमें आप कटिंग लगा सकते हैं और अपना पौधा तैयार कर सकते हैं। जब भी आप कटिंग लगाएं तो छोटे-छोटे ऐसे प्लास्टिक बोतल के प्लांटर बना ले या कैन में या फिर छोटे-छोटे पॉट में ही कटिंग लगाएं। तो जेड प्लांट को आप ऐसे टोपारी लुक भी दे सकते हैं। ये छोटे से गमले में लगा हुआ है और दो साइड मैंने ये टहनियाँ लगा के ऊपर से मैंने ये बना लिया है। और ये मैंने मिनी गार्डन बनाया था। तो जेड प्लांट से आप अपने गार्डन को डेकोरेट कर सकते हैं, छोटे-छोटे मिनी गार्डन बना सकते हैं। और ये मैंने फॉरेस्ट गार्डन बनाया था। ये देख सकते हो छोटी सी बोतल में ही लगा हुआ प्लांट है। यहाँ पे पानी रखा हुआ था, पानी का वो कंटेनर छोटा सा था, वो टूट गया है धूप के कारण, उसको मैंने हटा दिया और ये मैंने बोनसाई लुक दिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी मैंने ऐसे ही चारों तरफ ऐसे कटिंग लगा के एक तरह से मिनी गार्डन बोल सकते हो। और ये पिकॉक बनाया था। तो जेड प्लांट को आप कोई भी शेप दे सकते हैं। ऐसे आप शेप देने के लिए ऐसे पिकॉक बना सकते हैं, टोपारी बना सकते हैं, बोनसाई बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं।
अब आपको जो मेन काम होता है वो पानी का काम होता है। जेड प्लांट को आप कभी भी ज़्यादा पानी मत दें, यानी सर्दियों में। सर्दियों में आप मिट्टी चेक करके पानी दे सकते हैं, यानी आप पानी दे तो चार पाँच दिन के अंदर ही दे। तो देखिए फ्रेंड्स, पानी का विशेष ध्यान रखना है और ऐसे आपको अगर कोई भी टोपारी वगैरह या बोनसाई बनाना है तो उसको पंद्रह दिन के अंदर पिंच करते रहना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये वेस्ट का ही यूज है। शैम्पू की बोतल से मैंने प्लांटर बनाया है। ये छोटी सी मटकी में ही मैंने ये जेड प्लांट लगाया है। तो जेड प्लांट के लिए आपको ज़्यादा गमलों का खर्चा नहीं करना होता है। आप छोटे-छोटे वेस्ट मटेरियल का यूज करके भी जेड प्लांट लगा सकते हैं। ये छोटी सी बास्केट में लगा हुआ है। और आपको एक चीज़ दिखाती हूँ, ये जो अमरूद है ये मैंने अपने ही प्लांट से तोड़ा था, बट उसको, इसको ले जाना मैं भूल गई नीचे और यहाँ पे रख दिया था। अभी पता नहीं किस बर्ड्स ने खाया है या किसने खाया है। अब पानी देना है तो पानी देने का तरीका भी मैं बताती हूँ। ऐसे ही आपके पास अगर दस रुपये की प्लास्टिक की बोतल है तो उसके ढक्कन में ऐसे छेद कर ले और छोटे-छोटे कंटेनर में आप इस तरह से पानी दें। पानी आप मिट्टी चेक करके ही दें। अगर आपका प्लांट की जो मिट्टी है बिल्कुल अच्छे से सूख गई है तभी आप पानी दें, क्योंकि सर्दियों में अगर हम ज़्यादा पानी दे देंगे तो हमारे जो प्लांट्स हैं उसकी जो रूट्स हैं वो ख़राब हो जाएंगी और हमारा जो प्लांट्स है गल के ख़राब हो जाएगा, यानी गार्डन से चला जाएगा। तो जेड प्लांट जो है सेकुलेंट वैरायटी का प्लांट है, इसकी जो पत्तियां होती हैं उसमें पहले से ही पानी स्टोर होता है, तो सर्दियों में इसको बिल्कुल ही कम पानी देना होता है। और लास्ट में आपको क्या करना है, अगर आपने जेड प्लांट को इंडोर में रखा हुआ है तो आप उसको आउटडोर रख दें, यानी पूरे दिन की धूप आपको लगानी होती है। सर्दियों में पूरे धूप में इसको रखना होता है और ज़्यादा पानी देने से भी इसकी पत्तियां झड़ जाती हैं और कम पानी देते हैं तब भी इसकी पत्तियां झड़नी शुरू हो जाती हैं। मेरे ये वाले जो प्लांट है इसकी स्टेम काफ़ी मोटी हो गई है, छोटी-छोटी कटिंग से लगाए हैं, छः-छः महीने के ये प्लांट हो गए हैं, ये रूट बाउंड हो गए हैं। रूट बाउंड होने के बाद भी हमारे प्लांट्स की जो ग्रोथ रुक जाती है, तो इनको मेरे को फरवरी में रिपोर्ट करना पड़ेगा, तभी इनकी अच्छे से ग्रोथ होएगी। अभी तो इन्हीं में ये चलते रहेंगे। तो ऐसे ऑयल कैन के प्लांटर तैयार करके आप जेड प्लांट लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।